तो क्या 2024 के चुनाव के पहले तेजस्वी यादव को हर कीमत पर सीबीआई चाहती है कि गिरफ्तार कर लिया जाए? अब यह चर्चा इसलिए क्योंकि आज जो अदालत है वहां पर सुनवाई होती है, सीबीआई के विशेष कोर्ट में सुनवाई होती है और वहां पर गृह मंत्रालय की तरफ से तीन अधिकारियों पर मुकदमा करने का जो इजाजत दिया गया था, तो उन पर अब मुकदमा हो गया। और वो तीन अधिकारी कौन? तो जिन्होंने लैंड फॉर जॉब मामले में उनके ऊपर आरोप है, या सीधा शब्द में कहिए तो लालू यादव रेल मंत्री थे तो लालू यादव का उन्होंने साथ दिया। अब आइए तेजस्वी यादव पर। तेजस्वी यादव का नाम चार्जशीट में सीबीआई ने दायर कर दिया है। अदालत ने कहा कि कल हम इस मामले पर सुनवाई करेंगे और कल फैसला सुनाएंगे। मतलब कि कल का दिन सबसे बड़ा है। और अगर चार्जशीट स्वीकार कर लेती है अदालत, जिसमें सीबीआई ने तेजस्वी को दोषी बनाया है और मुकदमा होता है, तब तेजस्वी यादव को जमानत लेना पड़ेगा अदालत से। जमानत ना लेने पर वो जेल चले जाएंगे और अगर जमानत लेते भी हैं फिर भी सीबीआई भविष्य में पूछताछ के लिए मुकदमा होने के बाद तेजस्वी को पकड़ सकती है। आगे इसी पर चर्चा करेंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले अगर तेजस्वी यादव के बारे में बात की जाए तो आरोप क्या है? आरोप है कि लालू यादव रेल मंत्री थे, तो बतौर रेल मंत्री रेलवे मंत्रालय में उन्होंने नौकरी दी। नौकरी देकर उन्होंने उसके बदले में जमीन लिया रिश्वत के तौर पर। वो जमीन तेजस्वी यादव पर ट्रांसफर किया गया, इनके परिवार के और लोगों पर ट्रांसफर किया गया, तो उनका भी नाम इस केस में पहले से चल रहा है। अब तेजस्वी यादव का नाम चार्जशीट में दायर किया गया है। अब इस बात को समझिए, जो आरोप लगा है अब तक के जो बताया गया है रिपोर्ट में, उसके अनुसार एक लाख स्क्वायर फीट जमीन केवल बिहार में 26 लाख रुपए में लालू यादव के परिवार ने अपने नाम पर या अपने परिवार के नाम पर या अपने परिवार से संबंधित किसी कंपनी को बनाकर उस कंपनी के नाम पर लिया। अब होता क्या है, जो 26 लाख रुपया दिया गया वो उसकी असली सच्चाई नहीं है, उस रेट का आधा भी नहीं है, बल्कि उस वक्त पर जो सर्कल रेट होता है उसके हिसाब से उन जमीनों की कीमत होती है चार करोड़ उनतालीस लाख रुपया। मतलब कि चार करोड़ साढ़े चार करोड़ का जमीन लालू यादव ने मात्र बताया दिखाया कि 26 लाख रुपए में हमने अपने परिवार या परिवार से संबंधित किसी कंपनी के नाम पर ले लिया है।
अब इन तमाम चीजों में तेजस्वी यादव फंसते हुए नजर आ रहे हैं। अब आगे क्या होगा एकदम गौर से सुनिएगा। तेजस्वी यादव के ऊपर चार्जशीट को अगर अदालत स्वीकार कर लेती है, मुकदमा हो जाता है, तो इनको तो पहले तत्काल जमानत लेना होगा। अगर इनको जेल जाने से बचना है तो जेल जाने से बचने के लिए तेजस्वी जमानत लेंगे, वो जेल से बाहर रहेंगे। लेकिन मामला यहीं पर फंसता है कि सीबीआई अब आगे जब इनका नाम मुकदमा में पड़ जाएगा तो पूछताछ के लिए, जैसे कई नेताओं को सीबीआई पकड़ चुकी है, जेल भेज चुकी है, तो उन नेताओं के तरह इनको भी रिमांड पर ले लेगी, इनको भी पकड़ लेगी, जेल भेज देगी। और चर्चा चल रही है कि तेजस्वी यादव इस कदर फंस चुके हैं कि सीबीआई अब चार्जशीट में इनका नाम डाल चुकी है और चार्जशीट स्वीकार होते ही मुकदमा हो जाएगा। अदालत मुकदमा चलाने की मंजूरी दे देती है तब अब तेजस्वी यादव के लिए गृह मंत्रालय के मंजूरी को भी की भी कोई जरूरत नहीं, क्योंकि तेजस्वी केंद्र में कोई मंत्री नहीं रहे हैं। जब उनके ऊपर मामला दर्ज हुआ या जब का मामला है, लालू यादव के लिए गृह मंत्रालय की मंजूरी इसलिए जरूरी थी क्योंकि वो रेल विभाग के मंत्री थे जब का मामला है, और तीन अधिकारी जो रेल मंत्री के हैं वो भी रेलवे के बड़े अधिकारी हैं, इसीलिए गृह मंत्रालय से इजाजत ली गई। लेकिन अब आगे देखिए कि क्या कुछ होता है, जो भी तमाम जानकारी आएगी, जो भी अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह, बहुत बहुत धन्यवाद।